हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का OmTricks में दोस्तों आपका जैसे की Class 12 का English का paper है उससे में आप सभी के लिए चार-चार नंबर वाले Central Ideas आप सभी के लिए लेकर के आ चुका हों दोस्तों चार चार नमर के आपके central idea पुछे जाते हैं और इनहीं chapter से आपके कुछ आपके जो passage of comprehension होता है यानि कि जिसमें आपको explanation दी रहती है reference, context और उसका लिखना रहता है passage तो दोस्तों यही चीज़ आपको मैं इस video में बताने वाला हूँ तो मैं आपको बता दूँ, chapter number second है, poem number second है poem को नाम है the true beauty इसे लिखा Thomas Carey उने तो इसका central idea सबसे पहले आप देख लो आपके सामने लिखा हुआ है एक सबसे पहले बात बताने चाहता हूँ कि video का जो PDF है वो description में दिया गया है दोस्तों, PDF फाइल जो होती है जिससे आप की ज़्यादा साहता होगी वो आपको description में सबसे उपर दिये गया, link में मिल जाएगी तो दोस्तों, आप इसका PDF डाउनलोड कर सकते हो, सबसे उपर दिया गया है तो दोस्तों, सबसे पहले आपको central idea याद कर लेना है the true beauty का, बहुत important होता है the true beauty का उसके बाद आपको central idea लिखने के बाद एक heading डाले होगी poetic beauty, जिसे हिंदी में कावि सौंदर भी कहते हैं ठीक है दोस्तों, फिर आजाते है chapter के कुछ passage of comprehension, सबसे पहले आपको यहाँ पे passage दिया गया यह passage dot dot करके दिया गया है आप अपनी question bank या फिर अपनी किताब में भी देख के कर सकते हो तो दोस्तों यह पूरा PDF मैंने दे दिया है description में पूरी चीज का PDF आप download कर लो दोस्तों PDF इसको मिल जाएगा आपको description में सब से उपर जाओ दोस्तों जाकर के download कर लो वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया